तो देखिए, सिंझारे और तीज पर हम ज़रूर ghevar लेकर आते हैं, लेकिन इस बार हम ghevar घर पर ही बनाएँगे, एकदम हलवाई जैसे, बहुत ही टेस्टी। नमस्कार, मैं हूँ रेखा, मेरी Super Rasoi में आप लोगों का स्वागत है। और आज हम बनाने जा रहे हैं राजस्थान की फेमस डिश। इसे आप रक्षाबंधन पर भी बना सकते हैं। बनाने का तरीका बहुत ही गजब है। आज हम rabri ghevar बनाएँगे, साथ में मैं आपको रबड़ी बनाना भी सिखाऊंगी। और ये देखिए, जो ghevar है ना, आप बिना सांचे के बनाएंगे। हम घर पर जो भी बर्तन हो ना, आप उसी में बना सकते हैं और बहुत ज़बरदस्त बनते हैं। वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। और आपको रेसिपियां कैसी लगती है कमेंट्स करके ज़रूर बताएगा, और आपको ये ghevar की recipe कैसी लगी ये भी ज़रूर बताएगा। तो चलिए बना लेते हैं बहुत ही टेस्टी rabri ghevar. तो देखिए, ghevar के लिए सबसे पहले हम चाशनी बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है और इसमें डाल रही हूँ मैं एक कप चीनी और इसी कप से माप कर डालूंगी एक कप पानी। चीनी को अच्छे से मेल्ट होने दीजिए। यहाँ पर हमें कोई तार वाली चाशनी नहीं चाहिए, हल्की चिपचिपी चाशनी चाहिए। यहाँ पर देखिए चीनी थोड़ी सी मेल्ट हो गई, तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी केसर के धागे। अगर आपके पास है तो डालिए, वरना स्किप कर दीजिएगा। यहाँ पर थोड़ा सा मैंने येलो फूड कलर भी डाला है, देखिए, ताकि अच्छी लगे चाशनी। और जब चीनी मेल्ट हो जाए तो उसे तीन से चार मिनट तक पकाना है बस, चीनी मेल्ट होने के बाद तक। अब यहाँ देखिए मैं थोड़ा सा इसमें इलायची पाउडर डाल रही हूँ ताकि टेस्ट अच्छा आए। तो आधा चम्मच इलायची पाउडर डाला है मैंने और अब इसे अच्छे से पकने देंगे। हमें यहाँ पर हल्की चिपचिपी चाशनी चाहिए, तार वाली चाशनी बिल्कुल नहीं चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब यहाँ देखिए तीन से चार मिनट चाशनी को पकाते हुए हो गए। तो अब इसे चेक करेंगे तो यहाँ पर मैंने कटोरी में थोड़ा सा ये चाशनी डाली है और गैस को स्लो कर दिया है। और इसे ठंडा होने के बाद उंगली और अंगूठे के बीच में रखकर इस तरह से चेक कीजिएगा। यहाँ देखिए मैं इसे ले रही हूँ, चेक कर रही हूँ। यहाँ देखिए हल्का सा तार आपको दिख रहा होगा, लेकिन तार नहीं है। जब मैं इस तरह से बना रही हूँ तो टूट रहा है देखिए। और जब मेरी उंगली में लग रहा है देखिए कैसे शहद की जैसे दिख रहा है, देखिए चिपचिपा सा है। बस ऐसा ही हमें चाहिए, बहुत ज़्यादा तार वाली चाशनी नहीं चाहिए हमें। ये देखिए हल्की चिपचिपी सी लग रही है, बस चाशनी बनकर तैयार हो चुकी है। अब यहाँ गैस पर मैंने कढ़ाई रखी है, उसमें डाल रही हूँ मैं आधा लीटर दूध। दूध यहाँ पर पहले से पकाया हुआ है, आप यहाँ पर कच्चा दूध भी ले सकते हैं और दूध आप कोई सा भी ले सकते हैं, भैंस का, गाय का या फिर पैकेट वाला। अब यहाँ पर दूध को अच्छे से हिला दीजिए ताकि नीचे जाकर बैठे ना ये। और देखिए हम इंस्टेंट वाली रबड़ी बना रहे हैं जो मिनटों में बनकर तैयार होती है, तो उसके लिए यहाँ पर मैंने आधा कप लिया है मिल्क पाउडर। और मिल्क पाउडर से आपकी जो रबड़ी है ना बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पर थोड़ा सा दूध इसमें डालेंगे और दूध डालने के बाद इसका घोल बनाएंगे। आधा कप के अनुसार आप दूध डाल लीजिएगा इसमें। अब मान लीजिए आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आप ब्रेड क्रम्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी कि जो ब्रेड आती है ना उसके बीच वाले पार्ट को मिक्सी में पीस कर आप उसे डाल सकते हैं। दो से तीन ब्रेड डाल दीजिएगा पीस कर, तो आपकी जो रबड़ी है इंस्टेंट हो जाएगी, बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पर मेरे पास मिल्क पाउडर था। अब मिल्क पाउडर को अच्छे से घोल कर मैंने साइड में रख दिया है उसका घोल बनाकर। अब यहाँ पर दूध को आपको अच्छे से पकाना है।
अब यहाँ देखिए दूध में अच्छा सा उबाल आ रहा है और दूध को हमें आधा होने तक इसे अच्छे से पकाना है। गैस को मीडियम रख लीजिएगा और यहाँ पर देखिए बीच बीच में इसे थोड़ा चलाते रहिएगा। तो यहाँ पर देखिए हमारा दूध है ना जो अच्छे से पक चुका है और आधा हो गया है। तो अब यहाँ पर डालेंगे मीठा। तो मैं तीन चम्मच इसमें चीनी डाल रही हूँ, जो खाने वाली चम्मच आती है ना उसी से माप कर डाला है। और चीनी डालने के बाद इसे दो मिनट के लिए इस तरह से पका लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए जो इसमें मलाई आ रही है साइड में, वो इसी में डाल देती हूँ इस तरह से, ताकि बहुत ही अच्छी हमारी रबड़ी बनकर तैयार हो। अब यहाँ पर जो हमने मिल्क पाउडर का घोल बनाकर रखा था ना, वो लेंगे और सारा इसमें डालेंगे। सबसे पहले आप इसे अच्छे से चला लीजिएगा और सारा घोल इसमें डाल दीजिएगा। और घोल डालने के बाद आपको इसे लगातार चलाना होगा, बना क्या होगा ना, मिल्क पाउडर नीचे जाकर बैठ जाता है और ये जल्दी से चिपक भी जाता है। तो आपको इसे इस तरह से लगातार चलाना है और पाँच मिनट के लिए इसे पकाना है। अब यहाँ पर देखिए बहुत अच्छा सा इसमें उबाल आ रहा है और दूध जो है ना हमारा किस तरह से गाढ़ा सा हो गया है, लेकिन अभी इसे और पकाएंगे हम। यहाँ पर देखिए जो रबड़ी है ना बनने ही वाली है और ये देखिए हमारी रबड़ी जो है ना कितने अच्छे से गाढ़ी हो चुकी है और कितनी बढ़िया से बन चुकी है। देखिए बस इससे ज़्यादा इसे नहीं पकाएंगे, ज़्यादा पकाएंगे ना तो बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। ठंडा होने के बाद ये और भी थिक हो जाती है। तो बस अभी हम क्या करेंगे, गैस को ऑफ कर देंगे और अब इसे हल्का ठंडा होने के लिए छोड़ देती हूँ। उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी, जब ये हल्की ठंडी हो जाएगी ना तब मैं आपको दिखाऊंगी। अब यहाँ पर देखिए जो रबड़ी है ना हमारी हल्की सी ठंडी हो चुकी है। अब इसे देखिए किस तरह से थिक हो गई है और अभी तो हम इसे फ्रीज में रखने वाले हैं तो ये और भी ठंडी हो जाएगी और भी गाढ़ी हो जाएगी। तो चलिए इसे उठाकर फ्रीज में रख देती हूँ और ghevar बना लेते हैं। ghevar बनाने के लिए यहाँ मैंने बड़ी सी कढ़ाई ली है, जैसे हलवाई लोग बनाते हैं ना वैसे इसे बनाने वाले, एकदम हलवाई वाली स्टाइल से बना रही हूँ। अब यहाँ पर मैंने सौ ग्राम घी लिया है और घी को मैंने मेल्ट करके लिया है, गर्म वरम नहीं किया, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना, बस मेल्ट करना है आपको। अब यहाँ पर थोड़े से बर्फ़ के टुकड़े ले रही हूँ, वो इस घी में डाल देंगे क्योंकि हमें इसका मक्खन बनाना है। घी का हम मक्खन बनाएंगे तो इस तरह से हाथों से रब करते जाइए और घी को अच्छे से जमने दीजिए। तो यहाँ पर देखिए मैं हाथों से इस तरह से इसे चला रही हूँ और बर्फ़ के सहायता से किस तरह से गाढ़ा होता जा रहा है, एकदम वाइट सा हो जाएगा, जैसे मक्खन बनता है ना, ये मक्खन की तरह बन जाएगा दो से तीन मिनट में ही। यहाँ देखिए किस तरह से मक्खन की तरह तैयार हो गया है हमारा घी। ये देखिए इस तरह से हार्ड भी हो गया है। तो इसे थोड़ा सा और चला लेती हूँ। तो दो से तीन मिनट में ही देखिए इस तरह से ये तैयार हो जाता है। देखिए किस तरह से गाढ़ा सा हो गया ना, मक्खन बन गया, एक गोला सा बनकर तैयार हो गया मक्खन का। ये देखिए इस तरह से मक्खन बनाना बहुत आसान है। तो हमें पहले ऐसा मक्खन बनाना पड़ता है। अब यहाँ पर जो बर्फ़ दिख रही है आपको, बर्फ़ और पानी, इसे हम क्या करेंगे, हटा देंगे। तो यहाँ पर मैंने वही कटोरी ली है और मैं क्या कर रही हूँ, इस पानी और बर्फ़ को इस तरह से निकाल देती हूँ। ये देखिए तो सारा पानी मैं हटा देती हूँ उसका, पानी की हमें ज़रूरत नहीं है अब उसमें।
ये देखिए तो यहाँ पर मैंने देखिए, अब मैं आपको फिर से दिखा देती हूँ इस तरह से देखिए हार्ड सा गोला बन गया है मक्खन का। अब इसको क्या करना है, पहले हमने इसको हार्ड कर दिया, अब इसे हम सॉफ्ट करेंगे। जैसे मलाई होती है ना जैसे केक वाली क्रीम होती है, वैसे इसे बनाएँगे हम, एकदम पफी सी। तो बढ़िया से पाँच मिनट के लिए अच्छे से इसे फेंट लीजिए। थोड़ी सी मेहनत लगती है, लेकिन जब आप ghevar बनाएँगे ना, एकदम हलवाई जैसे बनेंगे और बहुत गजब बनेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं हाथों से इसे फेंट रही हूँ और बढ़िया से एकदम बढ़िया से क्रीम बनानी है हमें। अब यहाँ पर देखिए कितनी क्रीम सी बन गई है, देखिए कितनी चिकनी सी हो गई है। जैसे हम केक वाली क्रीम रहती है ना, वैसे क्रीम बन गई है। ये देखिए मैं आपको हाथ में लेकर दिखा रही हूँ, इसमें बिल्कुल भी दाना नज़र नहीं आ रहा है, एकदम देखिए फूली फूली सी बन गई है बिल्कुल। इसमें दाना नहीं रहना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। ये देखिए फिर से दिखा रही हूँ आपको, हाथ में लेकर दिखा रही हूँ, देखिए कितनी प्लेन है, एकदम सॉफ्ट बनी है। तो यहाँ पर हमारी जो ये घी था ना, उसका प्रोसेस ख़त्म हो चुका है, बस इतना ही इसे फेंटना है हमें। ये देखिए मैं फिर से दिखा रही हूँ आपको कितनी बढ़िया से ये तैयार हुई है, अच्छे से फेंटा है मैंने इसे। अब यहाँ पर देखिए मैंने मैदा ली है, तो मैदा को अच्छे से छान कर लीजिएगा। 500 से 600 ग्राम मैदा इसमें लग जाएगी, तो यहाँ पर मैं 500 ग्राम मैदा ले रही हूँ और थोड़ा-थोड़ा मैदा डालकर इसे अच्छे से मिलाते जाएंगे। तो इस तरह से हल्के हाथों से मिलाते जाइए और थोड़ी-थोड़ी मैदा करते डालिएगा इसमें, एक साथ मत डालिएगा, वरना क्या होगा ना, आपका घोल में बहुत ज़्यादा लम्स बन जाएंगे और आप इसे हैंडल नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर देखिए थोड़ी-थोड़ी मैदा डाल रही हूँ इसमें और इसे मिक्स करते जा रही हूँ हाथ से इस तरह से, और लम्स जो भी हो उसे तोड़ते जाइए, इस तरह से इसमें मिलाते जाइए। देखिए इसीलिए मैंने कढ़ाई ली थी ताकि अच्छे से ये बढ़िया से घोल है ना अच्छे से बन जाए। तो इसमें मैंने फिर से कहा आपको मेहनत लगती है, लेकिन जो ghevar है ना बहुत गजब बनते हैं, एकदम हलवाइयों जैसे बनते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने मैदा को है ना सारी मैदा इसमें ऐड कर देती हूँ और अब अच्छे से इसे मिला लेती हूँ। अब यहाँ पर देखिए इसे बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट देने के लिए यहाँ पर मैं डाल रही हूँ 50 ग्राम मैंने यहाँ पर बेसन लिया है और 25 ग्राम मैंने यहाँ पर गेहूँ का आटा लिया है। बहुत ही ज़बरदस्त ghevar बनकर तैयार होते हैं। अब यहाँ देखिए अच्छे से मैंने इसे मिला दिया है और एकदम ब्रेड क्रम्स की तरह बन गया है। देखिए ये घी अच्छे से लग गया है, मोन लग गया है एक तरीका से इसमें। अब यहाँ पर देखिए एक कप मैं ले रही हूँ यहाँ पर दूध। तो दूध यहाँ पर देखिए बिल्कुल ठंडा लिया है मैंने, और यहाँ पर आप दो कप दूध भी डाल सकते हैं, मैंने एक कप ही दूध डाला है, इसमें दो कप भी डाल सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने ठंडा पानी लिया है एक लीटर, फ्रीज का ठंडा पानी है, थोड़ा थोड़ा डालिए और अब इसकी जितने भी लम्स हुए ना सबको तोड़ लीजिए और अच्छे से इसे मसल लीजिए। यहाँ देखिए मैं लगातार इसे आपको दिखा रही हूँ, बिल्कुल भी स्किप नहीं किया है मैंने। तो ये देखिए इस तरह से हाथों से इस तरह से मैश करते जाइए और इसको है ना लम्स फ्री बनाइए। इसमें हल्के हल्के लम्स पड़ जाएंगे तो आप इस तरह से हाथों से इसे मैश करते रहिएगा। देखिए जिस तरह से आप वीडियो में देख रहे हैं, और मैं इसे लगातार इस तरह से हाथों से हथेलियों से इसे जितने भी गुठले हैं ना उन्हें हटा रही हूँ। देखिए अब मैं इस तरह से इसे मसलूंगी और इसके लम्स जो है ना सारे ख़त्म करना है हमें। एकदम बढ़िया वाला घोल बनाकर तैयार करना है। ये देखिए आप जिस तरह से देख रहे हैं मैं किस तरह से इसे फेंट रही हूँ और बीच बीच में ठंडे पानी का इस्तेमाल करती जा रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए अच्छे से फेंट लेती हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाऊँगी। अब यहाँ देखिए मेरा घोल है ना कितना बढ़िया बनकर तैयार हुआ और कितने अच्छे से फेंट लिया है मैंने। हाथों में दर्द हो गया है मेरे, लेकिन फिर भी मैंने अच्छे से फेंटा है देखिए। और लम्स इसमें नहीं लगेंगे आपको देखिए। और थोड़े से लम्स होंगे ना तो क्या होगा, हम इसे छानने वाले हैं तो छानने से इसके लम्स है ना जो निकल जाएंगे, तो टेंशन वाली बात नहीं है। लेकिन आपको इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी डालते इसको घोल लेना है। ये देखिए आप कितना अच्छा घोल बनकर तैयार हुआ है। और यहाँ पर देखिए जो एक लीटर पानी था ना वो मैं, मैंने इसमें सारा डाल दिया है। ये देखिए अब देखिए एक लीटर पानी पूरा लग चुका है इसमें। और ये घोल देख लीजिए आप, घोल अभी थोड़ा गाढ़ा है, लेकिन क्या करेंगे सबसे पहले इसे छानेंगे। जो भी इसमें हल्के हल्के से दाने आपको दिख रहे होंगे ना तो वो छानने से निकल जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने क्या किया है, एक छन्नी ली है यानी कि स्ट्रेनर लिया है और एक बड़ा सा बर्तन लिया है, उसमें हम इसे डाल देंगे। तो मैं इस तरह से कटोरी से इसमें डाल रही हूँ और ये सब प्रोसेस मैं नीचे बैठकर कर रही हूँ क्योंकि काफ़ी देर खड़ा नहीं रहा जा सकता मुझसे। तो यहाँ पर देखिए मैंने नीचे बैठी हूँ और मैं इसे घोल को मैंने बनाया है इस तरह से। ये देखिए तो अच्छे से मैंने इसे छान लिया। देखिए हल्के हल्के लम्स थे ना वो सारे ख़त्म हो गए देखिए। तो इस तरह छानने से ना जो भी अगर इसमें गुठलियाँ होगी तो वो निकल जाएगी। अब यहाँ पर देखिए अभी घोल गाढ़ा है तो यहाँ पर मैंने एक कप ठंडा पानी और लिया है, तो ये आधा कप इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। बैटर आपका ऐसा होना चाहिए, देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ किस तरह का। अब यहाँ पर देखिए मार्केट वाले क्या करते हैं, थोड़ा सा इसमें कलर डालते हैं, तो मैंने यहाँ पर ऑरेंज फूड कलर लिया है। जैसा कि मैं आपको पहले भी कई वीडियो में बता चुकी हूँ, अगर आपको कलर नहीं डालना है तो आप बिल्कुल स्किप कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर आपको एकदम हलवाई जैसे ghevar या कोई भी recipe होती है ना, हलवाई जैसे बनाना सिखा सिखाती हूँ, इसलिए मैं यहाँ पर कलर का इस्तेमाल करती हूँ। लेकिन आप घर पर बना रहे हैं तो बिल्कुल मत डालिएगा। अब यहाँ पर देखिए घोल कितना अच्छे से बना है, एक पतली सी कोटिंग आ गई है। देखिए जो चम्मच है ना उसमें पतली सी कोटिंग है। तो बस, तो चलिए अब आगे की तैयारी करते हैं, इसे फ्रिज में रख देते हैं। अब यहाँ पर देखिए मैंने इस तरह की छन्नी ली है, एक प्लेट लगाया है नीचे, ताकि हम इसमें ghevar रखेंगे तो घी जो है ना नीचे आ जाएगा प्लेट में। और यहाँ पर देखिए इस तरह की छन्नी ली है मैंने, इस तरह का जो हम इस पर जाली पर हम बैंगन या आलू वगैरह भूनते हैं ना, वैसी वाली जाली ली है। अब यहाँ पर एक कढ़ाई में मैंने ठंडा तेल लिया है, इसका इस्तेमाल हम आगे करेंगे, मैं आपको आगे बताने वाली हूँ। तो यहाँ पर इस तरह से इस कढ़ाई पर रख देंगे तो जो एक्स्ट्रा ऑयल होगा ना वो इसी में निकल कर आ जाएगा कढ़ाई में। अब यहाँ पर देखिए गैस पर मैंने पैन रखा है और इस तरह का पैन लिया है मैंने, और देखिए आधे से थोड़ा सा ज़्यादा भरा है, बहुत ज़्यादा इसे भरना नहीं है। और देखिए आप यहाँ पर कोई भी सांचा वगैरह ले सकते हैं, लेकिन हम बिना सांचे के बना रहे हो तो यहाँ पर मैं इस तरह के पैन में बना रही हूँ। अब यहाँ पर देखिए जो घोल है ना बहुत अच्छे से ठंडा हो गया है, और देखिए इस तरह का आपका घोल होना चाहिए। फिर से आपको दिखा देती हूँ, बहुत ठंडा है ये।
और देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, मैंने इसे फ्रिज में रखा था ना, कितना ठंडा है। आपको देखिए भगोने पर इस तरह से दिख रहा होगा किस तरह से। अब यहाँ पर एक मैंने आधा नींबू का रस लिया है, ये भी इसमें डालेंगे। इससे क्या होगा ना, आपके जो ghevar है ना एकदम जालीदार बनेंगे, बहुत अच्छे बनेंगे। तो आधा नींबू का रस डाला है, मानकर चलिए एक चम्मच भरकर डालिए। अब यहाँ पर क्या करेंगे, मैं थोड़ा सा बैटर इस कटोरी में निकाल लेती हूँ। इससे क्या होगा ना, इसे, इससे हम ghevar बनाएंगे, जो बड़े वाला बर्तन है ना उसे उठाकर फ्रिज में रख, फ्रिज में रख देंगे <laughs> ताकि ये है ना गर्म ना हो। अब यहाँ पर देखिए एक बड़े से बर्तन में मैंने क्या किया, एक बर्फ़ जमा ली, देखिए इस तरह से। और इस पर हमारी जो कटोरी थी ना वो रख देंगे ताकि ये ठंडा रहे। जितना ठंडा रहेगा उतने आपके ghevar बढ़िया बनेंगे। तो बस अब क्या करते हैं, ghevar बनाएंगे। यहाँ पर देखिए तेल जो है ना अच्छे से गर्म हो चुका है। तेल की जगह आप घी भी ले सकते हैं। तो तेल अच्छे से गर्म हो जाए ना तो आपको गैस को थोड़ा स्लो कर देना। स्लो या नहीं है कि बर्तन के नीचे नीचे लगनी चाहिए हीट, बाहर नहीं आनी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए ऑयल गर्म होने के बाद मैंने थोड़ा सा बैटर लिया और थोड़ा थोड़ा करके इसमें डाल रही हूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं बहुत ज़्यादा एक साथ मत डालिएगा, बस थोड़ा थोड़ा डालिएगा और पंद्रह से बीस बार आपको इस तरह से बैटर में डालना है। ये ये देखिए बहुत इजी है ghevar बनाना, मिनटों में बन जाते हैं, बिल्कुल भी समय नहीं लगता है। और सबसे मोस्ट बात यह है कि अगर आपको समय लगता भी है ना तो हम हमारे घर की बनी हुई मिठाई की बात ही कुछ और होती है। अब यहाँ पर देखिए बीच में हॉल दिख रहा है, उसी में इस तरह से डालते जाइए थोड़ा थोड़ा बैटर। ये देखिए मैं जिस तरह से इसमें डाल रही हूँ ना, ये, ये देखिए बहुत ज़्यादा नहीं लेना है। तो यहाँ पर मैंने चम्मच से इस तरह से डाल रही हूँ। काफ़ी लोग बोतल में इसको भर लेते हैं या फिर गिलास वगैरह से भी डालते हैं। मैं हमेशा इस तरह से बनाती हूँ तो मुझे ऐसे ही सही लगता है। अगर आप चाहे तो बोतल वगैरह में डाल सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैं थोड़ा थोड़ा बैटर इसमें डालती जा रही हूँ। और यहाँ पर जगह है, अगर आपको लगे कि जगह नहीं है तो आप नाइफ से इस तरह से जगह बना सकते हैं। जैसा कि मैं आपको आगे बताऊँगी, अभी इसमें जगह है इसलिए मैं बैटर इसमें थोड़ा थोड़ा करके डालती जा रही हूँ, फिल करती जा रही हूँ। और गैस को यहाँ पर मैंने कहा आपसे कि मैंने गैस को इतना किया हुआ है कि हीट बाहर नहीं आ रही है, बस बर्तन के नीचे नीचे लग रही है। ये देखिए तेल अच्छा गर्म होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। तेल जब अच्छा गर्म हो जाए ना तो चाहे आप गैस को मीडियम कर दीजिएगा। और देखिए, और मैंने यहाँ पर वीडियो को स्किप नहीं किया है बिल्कुल भी, ताकि आपको बिल्कुल भी दिक्कत ना हो, आप आराम से ghevar बना लें। ये देखिए तो ऐसा करके आपको बीस से पच्चीस बार इसमें डालना होगा। अगर आपको मोटा ghevar चाहिए तो आप बीस से पच्चीस बार डालिए, अगर आपको पतला ghevar चाहिए तो आप क्या कर सकते हैं, पंद्रह से बीस बार डाल सकते हैं। यहाँ देखिए मैं अब जगह मुझे थोड़ी कम लग रही है तो मैंने यहाँ नाइफ से इस तरह से जगह बनाई है देखिए। और अब इसमें डालेंगे फिर से थोड़ा थोड़ा सा बैटर। और बैटर आपका ठंडा होना चाहिए, देखिए इस बात का ध्यान रखिए। अब मैंने आपको पास से दिखाने के लिए इसे थोड़ा पास किया है और पास से देखिए कितना बढ़िया लग रहा है, कितनी अच्छी जाली आ रही है इसमें देखिए। अब नाइफ से फिर से इसे इस तरह से करते हैं ताकि बीच में जो है ना जगह बनी रहे तो हम इसमें बैटर डाल सकें। तो चलिए फिर से इसमें थोड़ा सा बैटर डाल देते हैं।
जब इस तरह से झाग ख़त्म हो जाए तभी आपको बैटर डालना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। जब इसमें झाग आ रहे हैं तभी आपको बैटर नहीं डालना है, जब ये झाग ख़त्म हो जाएंगे ना तब आपको इसमें बैटर डालना है। ये देखिए झाग अब कम हो गए हैं तो हम इसमें डाल रहे हैं थोड़ा सा फिर से बैटर। अब यहाँ देखिए जो कलर है हमारे ghevar का कितना अच्छा आ गया है, बहुत बढ़िया आ गया है। अब यहाँ पर मैंने ठंडा घी ऑयल इसमें डाला है ताकि जो हमारे ghevar पर ना अच्छे से जाली बने, तो बीच में थोड़ा सा मैंने ठंडा ऑयल डाल दिया है। अब यहाँ पर देखिए साइड से इसके किनारे हटा लीजिए और हटाने के बाद इसे नीचे की तरफ धकेल दीजिएगा ताकि अच्छे से ये और पक जाए। ये देखिए साइड से मैंने इसके किनारे हटा दिए हैं और इसे नीचे की तरफ कर दिया है। ये देखिए अब इस तरह से ये ghevar है ना और भी अच्छे से पक जाएगा। तो इस तरह से दबाए रखिएगा इसे ताकि बढ़िया से सभी साइड अच्छे से ghevar की बन जाए। ये देखिए, और बनने के बाद हम इसे निकालेंगे। यहाँ देखिए मैं इसे फिर से दबा रही हूँ ताकि अच्छे से ये पके और बढ़िया सा एकदम कलर आए इसके ऊपर। अब यहाँ देखिए अच्छे से बन चुका है, तो चलिए बस इसे निकाल लेंगे। तो यहाँ नाइफ़ लिया है और नाइफ़ से इस तरह से निकालेंगे। हाँ देखिए कितना गजब और कितना बढ़िया हमारा ghevar बना है। ये देखिए, और कितना मोटा बनाया देखिए, मैंने बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाया इसे। तो यहाँ पर देखिए मैंने जो छन्नी ली थी ना वो वाली, उस पर इसे रख लेंगे। मैं आपको इसे अच्छे से दिखाने के लिए मैंने दूसरे हाथ में इसे लिया है देखिए, और दूर से दिखा रही हूँ। ये देखिए लग रहा है ना एकदम हलवाई जैसा, बहुत ही बढ़िया ghevar बनते हैं जब आप घर पर बनाते ना, और एकदम इतनी अच्छी खुशी मिलती है जब ghevar अच्छा बन जाता है। ये देखिए बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए अब क्या करते हैं, इसी तरह से हमें दूसरा ghevar भी बनाकर तैयार करना है। तो यहाँ पर इस तरह से बैटर हमारा ठंडा होना चाहिए और तेल गर्म होना चाहिए, तभी इसमें जाली अच्छी पड़ती है। तो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा बैटर डालिए और ghevar यहाँ पर देखिए ये वाला भी बन गया है, तो इसे भी इस तरह से नीचे की तरफ धकेल दूंगी और इसे भी अच्छे से पकने दूंगी। अब यहाँ पर देखिए ये भी निकाल लिया, ये ghevar मैंने थोड़ा पतला बनाया है, ये देखिए, और इसे भी इस तरह से निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से हमें सारे ghevar बनाकर तैयार करने। ये देखिए कितना बढ़िया ghevar लग रहा है। तो यहाँ पर देखिए मैंने कितने सारे ghevar बना लिए हैं, देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, और सारे ghevar बहुत अच्छे बने हैं, बहुत बढ़िया लग रहे हैं। तो यहाँ पर जितने ghevar में आप चाशनी डालना चाहते हैं उतने में डाल सकते हैं, बाकी को डब्बे में बंद करके रख सकते हैं पाँच से छः दिन के लिए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। अब यहाँ पर देखिए मैंने एक बड़ी सी थाली ली है और इस तरह की छन्नी सी है ना ये रख दिया ताकि चाशनी जो है ना नीचे निकल जाएगी। और चाशनी हमारी हल्की गर्म है। और यहाँ पर रबड़ी दिखा देती हूँ, यानी कि जो रबड़ी हमने बनाई थी ना, देखिए किस तरह से गाढ़ी हो गई है। देखिए फ्रिज में रखने के बाद ये अच्छे से ठंडी हो गई है और गाढ़ी भी हो गई है। अब यहाँ पर क्या करना है, एक ghevar लेना है आपको और इस तरह से रखने के बाद यहाँ पर इसमें डालेंगे चाशनी। और ये देखिए चाशनी हल्की गर्म है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है। यहाँ पर चाशनी अच्छे से डाल दीजिए। ghevar देखिए मिनटों में चाशनी को पी रहा है, देखिए कितने अच्छे से। ये देखिए अब यहाँ पर दूसरा वाला ghevar भी इस पर रखेंगे हम और उस पर भी चाशनी लगाएंगे। ये देखिए तो इस पर भी अच्छे से चाशनी डाल लेते हैं।
तो यहाँ पर देखिए मैंने दोनों ghevar पर चाशनी लगा ली है, बस इतने पे ही लगाने वाली हूँ और बाकी मैं बाद में जब खाएंगे तब उसमें चाशनी डालेंगे। यहाँ पर देखिए अब ये वाला जो ghevar है इस पर हम लगाएंगे malai ghevar. तो यहाँ पर जो हमारी रबड़ी है जो लगा देते हैं, इस तरह से लगा दीजिए। देखिए जो आपको मार्केट में बहुत ज़्यादा दामों में मिलता है उसे आप घर पर बहुत आसानी से बना सकते हैं और सस्ता ही पड़ जाता है आपको, बहुत ज़्यादा महंगा नहीं लगेगा आपको। यहाँ पर देखिए आप यहाँ पर थोड़े से पिस्ता और आप यहाँ पर थोड़े से बादाम जो भी आप डालना चाहें, या फिर आप सिल्वर पेपर यानी कि जो चांदी का वर्क आता है ना वो भी लगा सकते हैं, उससे भी अच्छा लगता है, लेकिन मैंने आज नहीं लगाया है। ये देखिए मैं आपको पास से दिखा रही हूँ कितना बढ़िया लग रहा है, देखिए लग रहा है ना ज़बरदस्त। तो देखिए हमने घर पर ही कितने सारे ghevar बना लिए हैं, ये देखिए। तो चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारा रबड़ी वाला ghevar, और ये बिना रबड़ी का ghevar है, देखिए ये भी बहुत टेस्टी लगता है। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। और आपको मेरी रेसिपियां कैसी लगती है कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, और ये ghevar की recipe कैसी लगी ये बताइएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।